हेलो दोस्तों आपका स्वागत करता हूँ फिर से एक अमेजिंग वीडियो में क्या आप लोग जानते हैं कि जादातर सडके कालीकियों होती हैं यह कुछ ऐसा है जिसे हम हर जग़ा देखते हैं लेकिन हम सायध ही कभी इस पर ज्यान देते हैं आज की इस वीडियो में हम लोग सडक के पीछे का सायन समझेंगे जो बहुत जादा इंट्रेस्टिंग है तो आए थोड़ा इतिहास से सुरू करें पक्की सडकों का विचार बहुत ही पुराना है प्राचीन गोमन सभेता ने पत्थुरों का उप्योग करके सडकों का जाल बनाया था लेकिन ये सडके काली भूरे या सफेद नहीं थी ये इस्तिमाल की गई सामगरी पर निर्वर करता था उननीसवी सदी के अंग और बीसवी सदी की सुरुवा तक काली सडके आम नहीं थी ये बदलाव एक नई सामगरी की खोज के साथ हुआ जिसे आज हम डामबर या तारकोल भी बोलते हैं डामबर एक चिपचिपा, काला और गाढ़ा तरल या पेट्रोलियम का ठोस रूप है इसका उपयोग मुख्य रूप से सडक बनाने में किया जाता है क्योंकि ये टिकाऊ, वाटरप्रूफ और फ्लेक्सिबल भी होता है डामर कच्चे तेल से बने वीटुमेन, रेत, बजरी और कुछले हुए पत्थर को मिलाकर बनाया जाता है यह एक ऐसी सामगरी होती है जो गाडियों के वजन और खराब मौसम को सहन कर सकती है लेकिन सवाल ये उठता है कि काला ही क्यों, काले डामर को सडकों के लिए क्यों चुना जाता है इसके कई कारण है सबसे पहले काला रंग सुरच की गर्मी को सोख लेता है जिससे ठंडे इलाकों में बर्फ जल्दी पिघलती है और सरदियों में सडके सुरक्षित रहती है दूसरा काली सडके सफेद और पीली लाइनों को साफ दिखाती है ये डिफरेंस ड्रैवर की सुरक्षा को बढ़ाता है खास कर रात में तीसरा गहरा रंग तेल के दाग और अन्य निसानों को छिपाता है जो सडक को गंदा कर सकते हैं इससे सडके साफ और अच्छी रहती है दांबर से बनी सडकों के कई फायदे हैं लेकिन पर्यावरन को भी नुच्सान होता है दांबर के उत्पादन से प्रदूसन होता है और ये सामागरी बायो डिग्रेडेबल नहीं है तो अगली बार जब भी आप अपनी गारी को सडक पर चला रहे हो तो सोचना इसे बनाने में विज्ञान और इतिहास का कितना योगदान है सडके सिर्फ पॉइंट A से पॉइंट B तक जाने का रास्ता नहीं है ये मानो समझदादी की कहानी है सो आज की इस वीडियो में बस इतना ही आप क्या सोचने हैं कमेंट में जरूर बताना वीडियो अच्छी लगी होती वीडियो को लाइक करना शेर करना और इंडिया फेक्टोईट को सब्सक्राइब करना मत भूलना आप से मिलता हूँ ऐसे एमेजिंग वीडियो के साथ इन नेक्स वीडियो